Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark.
Hello friends, welcome back to my channel Preeti Rani vlogs में आप लोग का स्वागत है। सो मेरी दुनिया में आज आपका स्वागत है। यही बोल सकते हैं सब विंटर है काफ़ी ज़्यादा, और विंटर में आप लोग को कैसे सेफ रखा जाए। सो, आज का वीडियो मेरा यही रहेगा कि किस तरह से एक ब्लैक इनर पे saree ड्रेपिंग करना बताएंगे ताकि आप सेफ भी रहोगे, ठंड भी नहीं लगेगा। आ, कैसे सेफ रख कर और खुद को स्टाइलिश दिखा सकते हो saree में, वो आज हम अपने वीडियो में बताएंगे। जो कि मैं ब्लैक इनर पहन चुकी हूँ। सो सबके पास ब्लैक रहता है, ऑब्वियसली सबके पास रहता है और ब्लैक सब पे मैच करता है। सो हम एक ब्लैक हाईनेक पहन चुके हैं और इस पे हम saree लुक क्रिएट करेंगे। सो आपको इसके लिए वीडियो में बने रहना होगा and winter safe neat and clean दिखने के लिए आपको ये वीडियो देखना होगा। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. So guys, हम लिए हैं तात का saree, जो कि कॉटन मिक्स saree है, सिल्क की saree भी बोल सकते हैं, तात कॉटन मिक्स saree जो कि फिरोजी कलर का है एंड काफ़ी कंफर्टेबल है और हमको काफ़ी अच्छा लगता है कॉटन की साड़ियाँ एंड तात की साड़ियाँ। तो मैं आज उस पर बताऊंगी ये लुक क्रिएट करना, जिसपे आप मॉडल भी दिखोगे और अच्छा भी लगोगे एंड एक अलग लुक क्रिएट कर सकते हो। सो ये इसका आंचल है। अब हम आते हैं इसके बॉर्डर के साइड। आगे का फ्रंट पेज है जिसको ऐसे ये ले सकते हैं, यहाँ पे टक करेंगे। सो गाइस, चारों तरफ से टक कर लिए हम और अब हम आएंगे आंचल के साइड। आंचल के साइड ये देख सकते हैं इतना जो है ना बॉर्डर, उसके हिसाब से चार फिंगर को रखेंगे और जस्ट ऐसे करके अंगूठे से दबाते जाएंगे। लो पल्ला saree बता रहे हैं तो ये वाली बॉर्डर आपको ऊपर साइड होना चाहिए। यही ट्रिक है पल्लू रखने का। सो, इसमें saree ये मेरा ऊपर के साइड है, आंचल थोड़ा सा बड़ा रखेंगे एंड यहाँ पे एक पिन लगा लेंगे कॉलर के नीचे एंड वन पिन लेंगे और यहाँ पे साइड होके एकदम लास्ट में लगा लेंगे पिन। सो गाइस, अब हम आएंगे नीचे प्लेट की तरफ और प्लेट को पकड़ेंगे, फिंगर के हेल्प से छटक लेंगे और saree को एक बार इस तरीके से कर देंगे।
ये अंदर का साइड टक कर लिए गाइस, और यहाँ पे एक वन पिन लगा लेंगे, चाहे तो बाहर चाहे तो ऊपर। सारे प्लेट को पकड़कर और यहाँ पे एक पिन लेंगे और यहाँ पे जस्ट ऐसे करके टक करके और ऐसे लगा देना है। ऊपर से ही बता रहे ताकि आप लोग को दिखा भी पाए और आप लोग को समझा भी पाए। चाहे तो आप अंदर से भी लगा सकते हैं, ऊपर से भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये कॉटन की saree है तो इजली कहीं से भी अच्छे से हो जाता है। तो गाइस यहाँ पे पिन लगाने के बाद आएंगे आप यहाँ पे साइड में। सो ये वाली जो बॉर्डर होती है ना साइड में, इसको खींच के टक करते जाएंगे पेटीकोट में, सामने टाइप सामने भी। और यहाँ पे जो थोड़ा सा बचा हुआ है ना उसको चाहे तो ये ऐसे करके अंदर सेप देखने के लिए यहाँ पे हम एक पिन लगा देंगे टाइट खींच कर। यहाँ पे ऐसे इस तरीके से सारे प्लेट को पकड़ कर और यहाँ पे एक पिन लगा देना है। तो गाइस आप देख सकते हैं ये सारे प्लेट को जस्ट यहाँ से टक करके लाए और यहाँ पे ऐसे जस्ट मोड़ के और इस आगे वाले प्लेट में पकड़ के पिन अंदर के साइड लगा दिए, तो थोड़ा सा आ, मतलब सिक्योर है। सो ये फाइनल लुक मेरा कंप्लीट हुआ एंड इसके साथ हम पोनी टेल किए हुए हैं और इसके साथ एक हम प्रोफेशनल दिखने के लिए एक चौका डालेंगे, जस्ट इस तरीके से कुछ पहनेंगे एंड एक इयररिंग्स डालेंगे थोड़ा सा लुक अच्छे क्रिएट करने के लिए, ये वाली। और एक बेल्ट ट्राई करते हैं, अगर अच्छा दिखे तो, वरना हटा देंगे। तो देखिए लगाकर, मेरे पास वाइट पड़ा हुआ बेल्ट है, इसको कुछ जुगाड़ू करते हैं। सो गाइस हम एक बेल्ट वाइट कलर का लगा लिए जुगाड़ करके, थोड़ा सा प्रोफेशनल दिखने के लिए। एंड ये हम इयररिंग्स पहन लेंगे और पोनी टेल कर लेंगे। इस टाइप का इनर पे पोनी टेल अच्छा लगता है। सो गाइस आप देख सकते हैं मेरा ये फाइनल लुक।
सो गाइस, अब हम सेकेंड स्टाइल करेंगे सेकेंड saree से, जो कि वो भी विंटर सेफ के लिए ही है एंड स्टाइलिश के लिए है। सो, बिल्कुल हल्के में जो सॉफ्ट saree होती है ना डेली बेसिस के डेली यूज करने वाली, उस टाइप का saree चूज किया है। एंड उसके साथ हम चॉकलेट कलर का इनर पहने हैं, जस्ट लाइक ऐसे फुल बाजू का, एंड इस पर आपको ठंड बिल्कुल ना लगेगा। सो, इसको स्टाइल करेंगे कुछ अलग तरीके से। तो चारों तरफ से टक कर लेंगे, वो तो सबको आता है। तो टक करने के बाद हम आएंगे आंचल के साइड, आंचल के साइड आएंगे और जस्ट इसको रफली प्लेट करेंगे। मेरा बॉर्डर नहीं है, बिल्कुल प्लेन है, हल्का नेट का बॉर्डर है। तो जस्ट इसको, ये डेली यूज का saree था मेरा, जस्ट इसको ऐसे कर लेंगे। ये वाली प्लेट बनाएंगे नीचे क्या, और ये बॉर्डर को जस्ट ऐसे लाएंगे और यहाँ पे जस्ट गर्दन के पास ये ध्यान रखेंगे कि जो भी बॉर्डर होगा वो पतला में हो या छोटा में, ऐसे कर लेंगे। सो गाइस, चारों तरफ से saree टक कर लिए हैं एंड हम आए हैं थर्ड स्टाइल के लिए। थर्ड स्टाइल में भी हम इनर जैसा स्वेटर लिए हैं, इनर नहीं है ये स्वेटर है, बट ये ब्लाउज डिजाइन में बहुत ही अच्छा से चल जाएगा। कि ये आप देख सकते हो डिजाइन कुछ इस तरीके से है, थोड़ा सा फुल बाजू नहीं जा रहा, बट ये ब्लैक और रेड पे कॉम्बिनेशन काफी प्यारा है एंड प्योर कॉटन जिसको saree बोलते हैं वो ये saree है। गाइस, इसको भी लो पल्ला ही रखना है, तो हम प्लेट आंचल जितना लेना होगा जस्ट इतना रख लेंगे आगे घुमाकर। और अब हम आएंगे प्लेट की साइड। तो याद रखेंगे कि ये लो पल्ला saree के लिए हम पहले ही यहाँ पे हल्का लूज करके छोड़ देंगे।
सो, अब हम आएंगे आंचल के साइड। आंचल को हल्का यहाँ पे इस तरीके से लो करेंगे और प्लेट लगाएंगे। सो गाइस यहाँ पे इस तरीके से प्लेट बना लिए और जस्ट यहाँ पे इसको हल्का लूज करके और स्वेटर में ही एक पिन लगा लेंगे। तो गाइस इसके साथ हम ब्लैक इयररिंग्स पहन रहे हैं क्योंकि रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन रहेगा। एंड टाई का जुगाड़ किया के बेल्ट जैसा लगा लिए हैं तो ताकि थोड़ा सा अच्छा दिखे एंड saree भी सेफ रहे क्योंकि ये इनर पे था इस वजह से। एंड थोड़ा सा हम कोशिश किए हैं कि थोड़ा डिफरेंट दिखाएं आप लोग को एंड जुगाड़ से अच्छे से अच्छे दिखा दिख सके। सो गाइस इसमें हम टाई पहन लिए एंड saree को स्क्वेयर कर लिए और एक हाफ क्लस्टर लगा लिए बाल में थोड़ा सा लुक चेंज करने के लिए, और एक बैग ब्लैक छोटा वाला कोई भी क्लच रख लेंगे। एंड ये आप फाइनली थर्ड लुक देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। हाँ सो गाइस अब लास्ट एंड फोर्थ स्टाइल जो बता रहे हैं वो पिंक कलर का इनर यानी कि स्वेटर लिए हैं जो कि देख सकते हैं। एंड पिंक पे पैरेट का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा जाएगा जब भी saree मैच करेंगे तो कॉम्बिनेशन मिलाकर। सो ये जॉर्जेट की saree है और फटाफट हम इसको फोल्ड कर लेते हैं कि ऑलरेडी हम दो तीन saree में आप लोग को प्लेट बनाना बताया है, तो इसको हम लोग बात करते करते प्लेट बना रहे हैं। सो गाइस अब अब हम आएंगे आंचल के साइड और आंचल पर यहाँ पे एक वन पिन लगाकर आप टीचिंग वगैरह करते हो या कहीं पार्टी शार्टी में है और आपको थोड़ा सा स्टाइल भी करना रखना है एंड ओपन भी रखना है। बहुत लोग चाहते हैं कि पल्लू को ओपन ही रखें, ज़्यादा स्टाइलिश दिखेगा एंड काफ़ी थोड़ा सा लुक अच्छा लगता है, प्रोफेशनल लगता है एंड टीचिंग टाइप से। सो, ऐसे भी रख सकते हैं आप फर्स्ट स्टाइल।
ठंड से ज़्यादा बचना चाहते हैं, फैशन नहीं करना, तो इसको हम प्लेट बनाएंगे जस्ट पतला सा। और आपके पास, सब लोग के पास ब्लेजर तो रहता ही obviously, black blazer, black jacket सबके पास रहता ही है। सो, यहाँ पे एक लास्ट स्टाइल करेंगे जो कि काफ़ी ठंड से बचने वाला होगा एंड काफ़ी अच्छा होगा। एंड इसमें थोड़ा सा बंधने वाला है, तो आप इस टाइप का जैकेट चूज करें जिसमें बंधने वाला हो, रिबन टाइप से। और ये देख सकते हैं गाइस, ये last and fourth saree style winter special.
Preeti.